हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी विद्यार्थियों का आज की क्लास के अंदर। और आज की क्लास के अंदर हम करने वाले हैं क्लास बारह के हिंदी अनिवार्य का ardhvaarshik का प्रश्न पत्र, ठीक है। तो विद्यार्थियों, जहाँ पे भी जो है हिंदी अनिवार्य का अभी पेपर नहीं हुआ है तो इन प्रश्नों को आप ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं आपको बता दूँ कि मैं तीन पेपर अपलोड करने वाला हूँ, ठीक है। तीन पेपर मैं अपलोड करूँगा, ठीक है, उन्हीं में से काफ़ी प्रश्न आपके आ जाएँगे, ठीक है। अगर आप ये तीन पेपर कर लेते हो तो बहुत से प्रश्न आपको मिल जाएँगे परीक्षा में। तो आपको तीनों वीडियो आपको देखना है। ये है हमारी फर्स्ट वीडियो, ठीक है। उसके बाद दो वीडियो और आएगी, एक तो मैंने वैसे डाल दी है, उनको ज़रूर कर लेना जो मैंने डाल दी है। आप चैनल को ओपन करके देख लेना तो वीडियो आपको मिल जाएगी फर्स्ट पे ही, और वो मैंने डाल दी है। ये शायद दूसरी हमारी दूसरी वीडियो वैसे ही है, ठीक है। लेकिन प्रश्न पत्र मैंने अभी तक जो है ये यही अपलोड किया है, एक और मैं अपलोड कर दूँगा, लेकिन आप जो है दोनों वीडियो तीनों वीडियो देख लेना, ठीक है। तो देखिए इसके अंदर किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए हैं। ये प्रतापगढ़ का पेपर है और आपको बता दूँ कि मैंने इम्पोर्टेंट बताया था हिंदी के लिए, क्योंकि कुछ बच्चे अभी जो है अलग-अलग ज़िले में अलग-अलग पेपर हो रहा है। तो कल मैंने हिंदी अनिवार्य के लिए कुछ इंपॉर्टेंट बताए थे, एक बार पहले हम वो देख लेते हैं भी क्या इंपॉर्टेंट बताया था मैंने। ये जो है रिक्त स्थान की एक स्पेशल पीडीएफ तैयार की थी मैंने, ठीक है, जिसके अंदर मैंने आ, कुछ प्रश्नों को बताया था कि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये देखिए, जहाँ काव्य में बार बार आवर्ती होती है तो उसको क्या बोलते हैं, वो अनुप्रास अलंकार कहते हैं, ठीक है। ऐसे ही सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को क्या कहते हैं, ठीक है, इसी प्रकार बोली कहते हैं, ठीक है। इसका होगा बोली, बोली, ठीक है, ये बोली यहाँ पे आएगा। तो इसी प्रकार मैंने काफ़ी प्रश्न बताए थे, बड़े प्रश्न भी इसमें आए हैं, तो आपको जो है इन प्रश्नों को करने हैं। देखते हैं किस प्रकार से ये जो है पेपर आया है। इसके अंदर देखिए, निम्नलिखित अपघटित गद्यांश को जो है ध्यानपूर्वक पढ़कर जो है दिए गए जो है वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखिए, ठीक है। ये आपको पढ़ के जो है इसके नीचे जो आंसर है, इसके नीचे जो प्रश्न दिए हुए हैं उनके आंसर आपको देने हैं। बिल्कुल जो है ये तो सिंपल है आपके, ये जो है ये पाँच छः नंबर आपके पक्के हैं। उसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न भी इसी प्रकार से है कि इसको जो आप गणित पद्यांश दिया हुआ है उसको पढ़ के जो है आपको देना है आंसर, ठीक है। अब, अब देखो एक चीज़ और बताऊँ मैं आपको, अपघटित गद्यांश और पद्यांश आपको अब की बार जो है अलग-अलग आए हैं, ठीक है। आगे देखिए रिक्त स्थान में चलते हैं। रिक्त स्थान में यहाँ पे देखिएगा कुछ के आंसर आपको कमेंट बॉक्स के अंदर देने हैं जिनको भी पता हो, ठीक है। इसके अंदर देखिए कि भाषा को लिखने के लिए जिन ध्वनि चिन्हों का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं, ठीक है, लिपि कहते हैं, ठीक है, लिपि कहलाती है वो। तो आपको बता दूँ कि ये प्रश्न भी मैंने करवाया था, ठीक है। उसके बाद देखिए वाच्यार्थ को प्रकट करने वाली सब शक्ति कौन सी होती है भाई, कौन सी शक्ति होती है वो आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। जहाँ काव्य में जो है बार बार आवृत्ति होती है, ठीक है, तो उन्हें क्या कहते हैं, अनुप्रास अलंकार कहते हैं। उपमा अलंकार के कितने अंग होते हैं, ठीक है। घोड़ा मैदान में दौड़ रहा है, वाक्य में सब शक्ति का प्रयोग हुआ है, किस सब शक्ति का प्रयोग हुआ है। सीमित क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा को क्या कहते हैं, तो ये आपको बताना है भाई। देखिए बोल बोली कहते हैं, इसका तो हो गया। आगे चलिए, आप जो है फटाफट इन प्रश्नों को देख लीजिए क्योंकि काफ़ी मेरे पास टाइम बहुत कम है, ठीक है, और काम ज़्यादा, यानी कि आपको दोनों तीनों वीडियो अपलोड करनी है, तो जो जो प्रश्न पत्र है वो आप तक पहुंचाना है। निम्नलिखित लघुत्तरात्मक प्रश्नों के उत्तर एक पंक्ति में दीजिए, ठीक है। निम्नलिखित परिभाषित शब्दों के अर्थ लिखिए, एप्लीकेशन डाटा, ठीक है। उसके बाद है प्रतिनियुक्ति शब्द के लिए परिभाषित शब्द शब्द लिखिए, तो ये बताना है। तो प्रतिनिधि के रूप में जो है भेजा हुआ, ये इसका हिंदी अनुवाद हो गया, मतलब जो सरल हिंदी अनुवाद। उसके बाद देखिए फीचर किसे कहते हैं, ठीक है, ये मैंने करवाया था। कवि बनने के लिए लेखक आनंद यादव ने किसे गुरु बनाया, किसान ने यशोधर पंत को जो है पचास रुपये उधार क्यों दिए थे, और मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ बताइए, ये भी वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सिंधु घाटी सभ्यता को जल संस्कृति क्यों कहा जा सकता है, वसंत पाटिल कौन था, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सिल्वर बैंड कहानी किस द्वंद्व पर आधारित है, ये भी आपको बताना है। उसके बाद खंड ब यहाँ पे स्टार्ट होता है, दो नंबर वाले प्रश्न है। भारत में इंटरनेट पत्रकारिता का प्रारंभ किस प्रकार हुआ था, प्रिंट मीडिया रेडियो माध्यम से जो है प्रत्येक की दो कमियां लिखिए। पेट पेट ही को पचत बेचत बेटा बेटकी में भगत कवि तुलसीदास ने किस विकट स्थिति की ओर जो है संकेत किया है। बादल राग कविता के उद्देश्य पर प्रकाश डालिए। उसके बाद जाति प्रथा को श्रम विभाजन का ही एक रूप मानने के लिए के पीछे अंबेडकर का क्या तर्क है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके बाद लेखक ने जो है शिरीष को कालजयी अवधूत की तरह क्यों माना है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। आगे देखिए खंड सह यहाँ पे स्टार्ट होता है। उसके बाद यहाँ पे जो है साठ से अस्सी शब्द वाले जो प्रश्न है तो वो देखिएगा। पतंग कविता पे जो है भीमों के द्वारा काव्य में सौंदर्य सौंदर्य प्रकट किया गया है, स्पष्ट कीजिए। कविता के बहाने जो है पाठ के माध्यम से कवि कु नारायण का क्या कहना चाहते हैं, मतलब केवन में बंद अपाहिज कविता के कवि ने किस तरह बाजारीकरण को प्रस्तुत किया है। उसके बाद उष्मा की कविता में व्यक्त व्यक्त केंद्रीय भाव को जो है स्पष्ट कीजिए। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न अपना है, ये देखिए मैं आप आज मैंने जो है फर्स्ट वीडियो डाली है और उसमें बताया कि बाजार में एक जादू है, इस कथन में बाजार दर्शन पाठ के आधार पर जो है लेखक विचार व्यक्त कीजिए। ये मैंने बताया ना कि बाजार से संबंधित आपके प्रश्न पक्का आएगा, ये मैंने फर्स्ट वीडियो में आज ही करवा दिया है, ठीक है। काले में का पानी दे निबंध सारांश लिखिए, ये भी मैंने करवा दिया, अगर आपसे अथवा में ये पूछेगा तो, ठीक है। उसके बाद देखिए पहलवान ढोलक कहानी का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अथवा में क्या पूछा गया है, पहलवान के ढोलक कहानी के प्रमुख पात्र पहलवान के चरित्र पर प्रकाश डालिए। उसके बाद है नेक्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या कीजिए। और सचिव माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर की ओर से जो है उच्च माध्यमिक परीक्षा 2023 की पूरक परीक्षाओं की जो है तिथियों की विज्ञप्ति तैयार कीजिए, ठीक है, ये आपको बताना है। अथवा में प्रश्न मतलब है, इसके अंदर भी जो है क्या करना है, निविदा तैयार करना है। नहीं तो आप ना एक काम करना, अगर आपको मान लो कि आप पूरी तो ये, आपको ये नहीं पता भी कौन कौन सी आएगी, ठीक है, तो आप थोड़ा लिखने का तरीका याद रखो। अगर ये पाँच नंबर का है ना तो उसमें से आपको तीन नंबर मिल ही जाएँगे। ये अगर चार का है तो दो तीन नंबर आपको मिल जाएँगे। लिखने की स्टार्टिंग कैसे करना है, ठीक है, वो आप ना जो है लिखना सीख जाओ, ठीक है। तो आप में जो है चार में से तीन नंबर ले सकते हो, पाँच में से तीन दो नंबर ऐसे आराम से ले सकते हो, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए निबंध स्त्री स्त्री वाला जो है ये बार बार पूछा जाता है, इंटरनेट की उपयोगिता भी पूछा जाता है, तो ये भी अच्छा है। और राष्ट्र के प्रति हमारा दायित्व क्या है, राजस्थान और पर्यटन, ठीक है, ये भी आपको करने हैं। ये भी मेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये दो तीन पेपरों में आ चुका है, तो कई ज़िलों में आया है, तो आप इसको भी जो है कर लें। तो ये है अपना पेपर, तो इसको आपको जो है अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। आप इसको एक बार पढ़ो, तब तक जो है हमारी जो है सेकंड वीडियो अपलोड हो जाएगी, और सेकंड वीडियो में आपको जो है कक्षा बारह के हिंदी अनिवार्य का जो है मॉडल पेपर टू भी करवा दिया जाएगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड होती है तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और हमारे व्हाट्सअप ग्रुप को जरूर ज्वाइन करें, हमारे व्हाट्सअप नंबर पर जो है एसएमएस कर दीजिए और हम आपको जो है व्हाट्सअप ग्रुप में ऐड कर देंगे, ठीक है। लड़कियों के लड़कों के लिए अलग अलग ग्रुप बना हुआ है, तो आप जो है अगर छात्रा है तो आप जो है लड़कियों के ग्रुप में जो है जुड़ सकते हो, ठीक है। अगर बॉयज़ है तो बॉयज़ के लिए भी अलग ग्रुप बना हुआ है। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास। हिंदी बात जय।